हलो दोस्तो मैं इन्वास्ट चेफ करश्मी के तरब से एक नए अपडेट लेकर आया हूँ दोस्तो यह अपडेट एडमिशन प्रोस्स के हवाले से है यहां पर आप देखिए एडमिशन नोडिफिकेशन नमबर 18 ऑफ 2022 यह एडमिशन किन प्रोग्रम इसके लिए है यहां पर यह एडमिशन पर चेमदा एबकिन शन्त ड्रिर्म आप लाक्ष यह बाद मौ पर देखिए इसवेफ आप ऑनलै अरेफिकेशन फरं श्यूरू हो गये है और last date कहा रहेगा last date रहेगा 3 सेप्टमबर तक याद रहे और eligibility की बात अगर हम करेंगे candidates should have passed LLB professional और B.A. LLB five years from the University of Kashmir और from any other university or institute recognized by UGC with at least 55% markers यानि इतना आपको याद रखना है कि जिसने भी चाहे LLB pass किया है या किसी ने integrated जो होता है B.A. LLB जो five years का course होता है वो भी pass किया है और चाहे वो इनमेंसे कोई भी डिगरी आपने University of Kashmir से पास की है या किसी और institute या university से जो कि UCCA affiliated है लेकिन इतना आपको याद रखना है कि कम से कम 55% of markers होना चाहिए अगर आप open merit से बिलांग करते हैं या अगर आप किसी क्याड़ गरी से बिलांग करते हैं तो आपको कम से कम 50% of markers होना चाहिए उस LLB में या अगर आपके पास LLB ये LLB है जो भी आपके पास है उसमें कब से कम ये criteria पो रहा होना चाहिए तब आप apply कर सकते हैं इसके लिए admission criteria किस बिलांपर admission हो जाएगा ये आपको पहले एंट्रोनस टेस्ट देना है और उस एंट्रोनस टेस्ट देने के बाद जो वहाँ पर mirror list आ जाएगा उसी के बिलांपर selection हो जाएगी तो अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि कैसे आपको apply कर देना है इस पर पहले ही बहुत सारे वीडियोस बना दिये हैं कि कैसे आपको apply करना है कैसे आप एंट्रोनस फारम बार देंगे ये इस पर अलग से वीडियोस बने हुए हैं लेकर फिर भी मैं यहाँ पर आपको मैंन मैं चीज़े बता दूँगा सबसे पर आपको इस website पर जाना है इस website को मैं description में भी डाल दूँगा आप वहाँ पर क्लिक करके भी उस page पर पहुँच पाओगे जहां पर आपको फारम मिल जाएगा इस website पर जब आप किलिक करेंगे तो वहाँ पर आपके पास बहुत सारे options आ जाएंगे उनमें से आपको चूज करना है admissions जब आप admissions चूज करेंगे वहाँ पर तो वहाँ पर आपके पास option आएगा कि आपको फिल करना है वहाँ पर registration number आपको next पर क्लिक करना है next पर क्लिक करने के बदद आपको अपने details उसके साथ साथ आपका photograph भी upload कर देना है उसके बद आपको next पर फिर से क्लिक कर देना है वहाँ पर आपको यह सारा फारम आपके सामने आजाएगा जहां पर आप उसको rate कर पाएंगे अगर आपको लागता है कि कहीं पर कोई change करनी है तो previous पर क्लिक कर देजे अगर पुरा कलियर रहे तो साब्मेट पर क्लिक कर देजे तो आपका फारम साब्मेट हो जाएगा उसके बद आपको option आएगा online फीस पे करेंगा तो आपको online फीस पे करना है 7.500 रुपई जिसमें 500 रुपई entrance फीस होता है और 500 रुपई application फीस होता है तो टोटल ये बन जाता है 7.500 उसके बाद यहां पर बात की गए है submission of downloaded की क्या download फारम क्या download फारम साब्मेट करना है या नहीं करना है यहां पर साफ लेका है कि जब आप online फारम साब्मेट करेंगे तो आपको कोई भी जूरत नहीं है need not to submit हाट का भी कहीं पर भी आपको हाट का भी साब्मेट नहीं करने है लेकिन अपने बास आपको रखने है further process के लिए तो दोस्तों ये था एक update LLM admission के हवाले से आज की वर्डिम फ्लाइना है Thank you